खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाईए और ABP News को सब्सक्राइब कीज़ेए कि आज किसका नंबर आएगा आज की बैठक में उन सांसदों और मंत्रियों को मोदी के गुस्से का सामना करना पड़ा जो लोग सभा और राज्य सभा की कारवाई से गायब रहते हैं आज की बैठक में क्या-क्या हुआ ये जाने उससे पहले 5 हैडलाइन्स BJP संसे दिदल की बैठक में फिर निकला PM मोदी का गुस्सा सांसदो और मंत्रियों की क्लास लगाई सदन से गयर हाजिर रहने वाले सांसदों और मंत्रियों को मोदी ने चेतावनी दी कहा मुझे सब को ठीक करना आता है बहस के दौरान गायब रहने वाले मंत्रियों पर सक्त हुए मोदी रोस्टर ड्यूटी में नहीं जाने वालों के नाम मांगे है तीन तलाग बिल पेश होने के दिन गायब रहने वाले सांसदों से लिखित जवाब मांगा था जवाब से मोदी संतुष्ट नहीं है संसदे दल की बैठक में मोदी की नसीहत अपने एक शेत्र में सिर्फ राजनितिक नहीं सामाजिक काम भी करे बिलको सपोर्ट करने के लिए मैं खड़ी हो लेकिन जब मैं खड़ी रही हूं इसके लिए एक मेरे मन में लोकसभा की कार्यवाही की ये चार तस्वीरें सिर्फ 24 घंटे की इन 24 घंटों में अलग-अलग वक्त पर हमने गौर किया तो एक चीज कौमन दिखी और वो ये कि स्पीकर ने तो सही समय पर सदन की कारवाही शुरू कर दी लेकिन कई सांसदों ने इसमें शामिल होना ज़रूरी नहीं समझांगे। जैसे 15 जुलाई की सुभए प्रश्नकाल शुरू होने पर सत्ता पक्ष की तरफ सीटों की पहली पंक्ति पर कोई नहीं दूसरी पंक्ति में सिर्फ तीन सांसद बैटे हैं और तीसरी में सिर्फ तो लगभग ऐसी ही स्थिती लंच के बाद भी देखी इस वक्त एनाईये संचोधन विधेक पर चर्चा हो रही थी पर सत्ता पक्ष के कई सांसद गायक थी शाम हुई सलक परिवहन और राजमार्क के लिए बजट अनुदान पर चर्चा हो रही थी लेकिन सत्ता पक्ष की पहली चार पंक्तियों में सिर्फ तीन सांसद नजर आए इन तस्वीरों को देखकर आपको जो लग रहा होगा प्रधानमंत्री मोधी को भी वैसा ही लगा मोधी इस बात से खुश नहीं है कि उनके सांसद और मंत्री सदन की कारेवाही में गायब रहते हैं आज बीजेपी संसदी अदल की बैठक हुई मोधी ने इस बैठक में इस करते हैं कि फनाना मंत्री या सदन में नहीं था प्रधानमंत्री मोधी हर मंगलवार को सांसदों के साथ बैठक करते हैं और बैठक में सांसदों की घलत बात या बरताव पर उनकी क्लास लगाते हैं यह बात खुद मोधी बता चुके हैं मेरे सांसदों की मंगलवार को मिटिंग होती है मैं सारवजनी कुरुप से बोलचाल में जो कुछ भी करते हूँ कि खिलाप आक्रोश फ्यक्त करता हूँ सुधारने का प्रयास करता हूँ इससे पहले दो जुलाई को प्यम मोदी ने कैलाश विजयवर्गिय के बैट मार बेटे आकाश विजयवर्गिय पर आक्रोश जताया था और आज सदन में अनुपस्थित सांसदों और मंत्रियों की क्लास लगाई सांसदों के गैरहाजरी पर पीम की नाराजगी पहले भी देखी गई 21 जून को जब लोकसभा में तीन तलाग भिल पेश किया गया तो कानून मंत्री रविशिंकर प्रसाद के पीछे की कई कुर्सियां खाली थी सूत्रों के मताबिक 21 जून को बीजेपी के तकरीबन 125 सांसद लोकसभा में नहीं थी इसे लेकर पीम ने दो जुलाई की बैठक में न सिर्फ गुसा जताया बलकि संसदिया कारेमंत्री से गैरहाजर सांसदों से लिखित जवाब मांगने को कहा ABP न्यूस को मिली जानकारी के मताबिक सांसदों के लिखित जवाब चौकाने वाले थे करीब 57 सांसदों ने कहा कि वो संसद में थे लेकिन जब तक उन्हें बिलकी जानकारी हुई तो लोकसभा के दरवाजे बंध हो गए थे आगरा के सांसद SPS भगेल ने जवाब दिया कि वो एम्स गए थे लौटते लौटते देर हो गए वरुन गांधी ने लिखा कि वो अपने लोकसभा क्षेत्र में एक कारिक्रम में शामिल होने गए थे मतुरा से सांसद हेमा मालिनी ने कहा कि वो अपनी नातिन के नामकरण संसकार के लिए मुंबई में थे कुछ सांसदों ने लिखा कि वो लाइबरेरिय में पढ़ रहे थे इसलिए नहीं आ पाए तो कुछ ने सूचना के अभाव में सदन न पहुँच पानी की बात करी सांसदों के इन जवाबों से मोधी संतुष नहीं हुए लिहाजा आज खुले शब्दों में दोबारा चेतावरी थी और कह दिया कि उन्हें सब कुछी करना आता है प्रधान मंसी नरेन मोधी इससे पहले भी कई बार अपनी पार्टी के सांसदों को नसियत दे चुके हैं फटकार लगा चुके हैं कि जब भी संसद की कारवाई चल रही हो तो उस दौरान संसद में रहना जरूरी है प्रधान मंसी ने साफ तोर पर कहा है कि अगर संसद संसद में मौझूद होते हैं तो इससे उनको काफी कुछ सीखने को मिलता है और अपने शेत्र से जड़ो हुए मुद्दों को भी उठा सकते हैं लिहादा एक संसद होने के राते उनकी संसद में उपस्तिती निहायती जरूरी है सुरेश प्रभु ने सवाल सुनते ही ड्राइबर को आगे बढ़ने का इशारा कर दिया रूपा गांगूली ने बड़ी सफाई से इस मुद्दे पर बोलने से ही इंकार कर दिया पार्लमेंटरी मीटिंग में क्या हुआ है वो आप तर जानकर ही पहुंच चुकी है पार्लमेंटरी मीटिंग में अंदर क्या बात होती है उसके बारे में बोलने का मेरा हक नहीं बनता थैंक्यू जाहिर है प्यम की नाराजगी के बाद संसदों की बोलती बन है तो संसद लोकतंत्र का मंदर है लोकतंत्र के इस मंदर में अपनी बात रखने के लिए जनता संसदों को चुनती है लिकिन जब संसद सदन में आएंगे ही नहीं तो वो जनता के मुद्दों को रख कैसे पाएंगे इससे भी खराब बात ये है कि कुछ मंत्री भी गायब रहने लगे है जाहिर है सही वक्त पर P.M. मुदी ने सांसदों और मंत्रियों को सचेद किया है नई लोगसबा का ये पहला ही सत्र है वक्त रहते उन्हें सीख नहीं मिली तो देर हो जाएगी मंत्रियों सांसदों को हिदायर खत्म होगी गायब रहने की आदत